मैं जीत्तन रावमान जी सत्य निष्टा से पर्ति ज्यान करता हूँ कि मैं बिधी द्वारा स्थापित भारत के संभिधान के पर्ति सची सर्धा और निष्टा रखूगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड ताक सुन रखूँगा मैं संभ के मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों का सर्धा पुर्वक और सुध्य अंता करन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्सपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के पर्ति संभिधान और बिधी के अनुशार नियाय करूँगा मैं जितन राम मांजी सतनिषटा से पतिज्यान करता हूँ कि जो भी से संभ के मंत्री के रूप में मेरे बिचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या भीक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों का समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना आप एक्षित हो मैं पर्टक्ष अथवा पर्टक्ष रूप में संसुल्चित या प्रगट नहीं करूंगा थार्टक्ष रॉप में अपने करूंगा है श्री राजीव रन्जन सेंग सत्य निश्ठा से प्रति ज्यान करता हूँ कि मैं बिधी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची सरधा और निश्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अख्छुन रखूँगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सरधा पुरुवक और सुद्ध अंता करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात, अनुराग या देश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रतीश संविधान और बिधी के अनुसार नयाय करूँगा मैं राजीवरंजन सिंग और फ्ललन सिंग सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा और प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँ स्री सर्वानन सोनवाल भ्रत्यक्ष नहीं करूऄ? I I, Sarvananda Sronwal, do swear in the name of God that I will bear to fit an alligence to the constitution of India as by laws established that I will uphold the self-re propriety and integrity of India that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear of ever affection or ill will. I, Sarvananda Sonawal, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or evil to any persons or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. . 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 कि वा मनला की सम्पूर नाबा सिकस कोड़ू ती एस्टी गुरुकुल गोठ बाठन भूबनिस्वू जादी आपणों को अम्मों वीडियो टी भल लागिला तेवे आमों चैनेल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करीबा कुछ जमें भी बूलों तो रहीं